पहला क्वेश्चन, भारत में सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य रिजर्व है। इसका उत्तर होगा नागार्जुन। दूसरा क्वेश्चन, भारत की सबसे पहली इंजीनियरिंग शिक्षा संस्था है। इसका उत्तर होगा Roorkee engineering college IIT Roorkee. तीसरा क्वेश्चन, भारतीय रेलवे की सबसे तेज चलने वाली रेलगाड़ी है। इसका उत्तर होगा नई दिल्ली आगरा गतिमान एक्सप्रेस। चौथा क्वेश्चन, वह प्रथम राष्ट्रीय नेशनल पार्क कौन सा है जिसे भारत में स्थापित किया गया है? इसका right answer Corbett national park. पांचवा question, royal society of London का प्रथम भारतीय फेलो कौन था? इसका उत्तर है ए सी वाडिया। छठा क्वेश्चन, भारत में सबसे पहले निर्मित रंगीन चलचित्र कौन सा है? इसका उत्तर है किसान कन्या। सातवां क्वेश्चन है, सबसे लंबी नदी है। इसका उत्तर है नील नदी। आठवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शहर में वाणिज्य पैमाने पर सबसे पहले बिजली का इस्तेमाल किया गया? इसका उत्तर है दार्जिलिंग। नौवां क्वेश्चन है, दुनिया में सबसे पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी? इसका राइट आंसर श्री माओ भंडारनायके। दसवां क्वेश्चन है, रेडियो का प्रथम प्राइवेट एफ एम चैनल निम्नलिखित में से किस शहर में शुरू किया गया था? इसका राइट आंसर है बेंगलोर। ग्यारहवां क्वेश्चन है, संसार का बसे लिखा है वो सबसे है सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा देश है? इसका राइट आंसर है इंडोनेशिया। बारहवां क्वेश्चन है, भारतीय विश्वविद्यालय की स्थापना सबसे पहले किसके समय में हुई थी? तो इसका राइट आंसर है वारेन हेस्टिंग्स। तेरहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अधिक मुस्लिम जनसंख्या वाला राष्ट्र है? तो इसका आंसर होगा इंडोनेशिया। चौदह क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रथम प्रक्षेपास्त्र है जिसका विकास भारत में किया गया है? इसका उत्तर है पृथ्वी। पंद्रहवा क्वेश्चन है, भारत का पहला इंजीनियरिंग कॉलेज कहाँ स्थित था? तो इसका राइट आंसर है रुड़की।
नेक्स्ट क्वेश्चन सोलह है, भारत में सबसे पहली यात्री रेलगाड़ी चली थी? इसका राइट आंसर है अप्रैल अठारह सौ तिरपन में। सत्रहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में अनुसूचित जाति का सर्वाधिक संकेंद्रण है? इसका उत्तर होगा भारत गांगेय इंडो गंगेटिक मैदान। अठारह क्वेश्चन, भारत की सबसे पहली बोलती टॉकी पिक्चर फिल्म कौन सी थी? इसका राइट आंसर है आलम आरा। उन्नीसवां क्वेश्चन, किसने पहला स्वचालित वाहन ऑटोमोबाइल बनाया था? इसका राइट आंसर है हेनरी फोर्ड। बीसवां क्वेश्चन, अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाला पहला व्यक्ति था, तो वह पहला व्यक्ति था, इसका राइट आंसर होगा यूरी गागरिन। इक्कीसवां क्वेश्चन, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो आर्य समाज की स्थापना की थी स्वामी दयानंद सरस्वती ने, स्वामी दयानंद सरस्वती। बाईसवां क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो पहली महिला अध्यक्ष थी, इसका राइट आंसर है एनी बेसेंट। तेईसवां क्वेश्चन है, चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? तो चिपको आंदोलन जो है वह वन संरक्षण से संबंधित है, इसका राइट आंसर वन संरक्षण। चौबीसवां क्वेश्चन है, आर्यभट्ट को कहाँ से छोड़ा गया था? तो आर्यभट्ट को, इसका राइट आंसर होगा दमन, दमन से छोड़ा गया था। पच्चीसवां क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रीय पुष्प है, इसका राइट आंसर कमल है। छब्बीसवां क्वेश्चन है, शुक्र ग्रह का अन्वेषण करने के लिए सबसे पहला रोबोट अंतरिक्ष यान का नाम था, इसका नाम था मैगेलन, मैगेलन इसका राइट आंसर है। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से केंद्रीय विश्वविद्यालय कौन सा है? तो केंद्रीय विश्वविद्यालय है, इसका राइट आंसर है पांडिचेरी। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, मानचित्र बनाने के विज्ञान को कहते हैं, इसका राइट आंसर है कार्टोग्राफी, इसका राइट आंसर कार्टोग्राफी। उनतीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसे भारतीय मिसाइल प्रौद्योगिकी का पिता कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है doctor A P J Abdul Kalam. हमारा तीसवा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंधन अकादमी कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है हैदराबाद। इकतीसवां क्वेश्चन है, तंजानिया की राजधानी है, तो तंजानिया की राजधानी है डोडोमा।
बत्तीसवां क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी स्थित है, तो इसका राइट आंसर है रायबरेली में। तैंतीसवां क्वेश्चन है, नक्शों पर क्षेत्रफल मापने के लिए प्रयुक्त यंत्र को कहते हैं, तो इसका राइट आंसर है प्लेनीमीटर। चौंतीसवां क्वेश्चन है, हमारे राष्ट्रीय चिन्ह के नीचे आदर्श वाक्य क्या है? तो इसका राइट आंसर है सत्यमेव जयते। सत्यमेव जयते इसका राइट आंसर है। पैंतीसवां क्वेश्चन है, संसार में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? तो इसका राइट आंसर है जुंको ताबेई। छत्तीसवां क्वेश्चन, चांद पर उतरने वाला दूसरा व्यक्ति कौन था? तो चांद पर उतरने वाला दूसरा व्यक्ति था बज एल्ड्रिन। सैंतीस क्वेश्चन, गिर वन किसके लिए प्रसिद्ध है? तो गिर वन सिंह सेंचुरी के लिए प्रसिद्ध है। अड़तीस क्वेश्चन है, श्वेत कोयला है, तो श्वेत कोयला का राइट आंसर है जल विद्युत। उनतालीसवां क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? इसका राइट आंसर है बदरुद्दीन तैयबजी। चालीसवां क्वेश्चन है, भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? तो इसका राइट आंसर है सी राजगोपालाचारी। अगला क्वेश्चन इकतालीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित शहरों और उनके पत्तनों का मिलान करें। तो इसका राइट आंसर जो चौथा में जो ऑप्शन दिया है वही होगा, ए का चौथा, बी का तीसरा, सी का पहला और डी का दूसरा। बयालीसवां क्वेश्चन है, एड्स का पूरा रूप क्या है? तो एड्स का पूरा रूप है, इसका राइट आंसर होगा एक्वायर्ड इम्यूनोडिफिशिएंसी सिंड्रोम। तिरालीसवां क्वेश्चन, मधुमक्खी पालन को कहते हैं, तो इसका राइट आंसर होगा एपीकल्चर। एपीकल्चर इसका राइट आंसर होगा, मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर कहा जाता है। चवालीसवां क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित राज्यों में से अधिकतम लिंग अनुपात किसका है? तो इसका राइट आंसर होगा केरल। पैंतालीसवां क्वेश्चन है, कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के प्रतिष्ठित ट्रिनिटी कॉलेज का अध्यक्ष बनने वाला पहला एशियाई कौन है? तो इसका राइट आंसर है अमर्त्य सेन। छियालीसवां क्वेश्चन है, संपूर्ण क्रांति की संकल्पना किसने की थी? तो इसका राइट आंसर है जयप्रकाश नारायण। जयप्रकाश नारायण संपूर्ण क्रांति की संकल्पना की थी। सैंतालीसवां क्वेश्चन है, लोकसभा के लिए पहले मध्यावधि चुनाव हुए थे, इसका राइट आंसर है 1977 में।
अड़तालीसवां क्वेश्चन है, जापान की संसद को कहते हैं, तो जापान की संसद को डायट कहते हैं। उनचासवां क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था। इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ उनचास में भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था। अंतिम क्वेश्चन है पचासवां, पी एस एल वी का पूरा रूप है, तो इसका राइट आंसर है पोलार सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं ऐसे क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाता रहता हूं। तो प्लीज़ मेरे चैनल और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.